हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग कुछ प्रोग्राम्स करेंगे जो कि For Loop पर बेस्ड होंगे। हमने इससे पहले तीन सीरीज कर चुकी हैं For Loop के प्रैक्टिस की। अभी ये चौथी सीरीज़ है जिसमें हम लोगों ने कुछ पाँच क्वेश्चंस को डिस्कशन किया है For Loop के। तो चलिए देखते हैं एक एक क्वेश्चंस को और उसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, program to print the sum of even numbers from first fifty natural numbers using for loop. Question का मतलब है कि आपको फर्स्ट नेचुरल नंबर यानी कि एक से लेके पचास तक के सारे इवन नंबर का सम करना है। तो one to fifty all numbers, all even numbers sum करना है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमको समझ में आ रहा है इसमें कि हमें एक लूप चलाना पड़ेगा और वो लूप चलेगा वन से लेके फिफ्टी तक। तो फॉर आई इन रेंज और ब्रैकेट में हम लिखेंगे वन से लेके फिफ्टी तक, यानी कि फिफ्टी वन लिखना पड़ेगा क्योंकि हमें एक ज़्यादा देना पड़ता है। यहाँ पे सॉरी कॉमा लगेगा, वन कॉमा फिफ्टी वन और यहाँ पे लिख दिया कॉलन साइन। उसके बाद हम एंटर करेंगे। हमें उसने बोला है कि आपको एक से लेके पचास तक के सारे इवन नंबर का सम करना है। तो हमें, हम इससे पहले प्रोग्राम बता चुके हैं इससे पहले वाली सीरीज़ में, तो अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो क्लियरिटी लाने के लिए आप वो सारी सीरीज़ को देखिए। आपको वन बाई वन मैंने सिंपल क्वेश्चन से टफ क्वेश्चंस की तरफ एक सीरीज़ बनाई है। तो अगर आप सारी सीरीज़ को देखेंगे तो आप बहुत ही अच्छे से स्टेप बाय स्टेप समझ पाएंगे कि लूप के प्रोग्राम्स कैसे बनते हैं और कैसे काम करते हैं। ओके, तो हम लोगों ने सम वाले जो प्रोग्राम सीखा था, एक से लेके दस तक के नंबर का सम, या वन से लेके एन तक के नंबर का सम, उसमें हमने सारी बातें सीखी थी। तो यहाँ पर हमें एक वेरिएबल लेना पड़ेगा s is equal to zero, जिसमें हम सम को कलेक्ट करेंगे। और अगर हमें सभी नंबर का सम करना होगा तो हम लिखते हैं s equal s plus i. तो इससे क्या होगा, इसमें सारे जो आई होंगे, यहाँ पर एक आई छूट गया है, फॉर आई इन रेंज, तो sum equal to sum plus i, ऐसा लिखने से क्या होगा, जो आई की सारी वैल्यूज़ होंगी one two three four five fifty तक की सारी वैल्यूज़ एस में जुड़ेंगी। और हम अगर प्रिंट एस कर दें लूप के बाहर तो क्या होगा, जो सम वो कलेक्ट करेगा वो सम डिस्प्ले हो जाएगा। लेकिन क्या है, इस प्रोग्राम में हमें एक से लेकर पचास तक के सारे नंबर का सम नहीं करना है, सिर्फ उन्हीं नंबर्स का सम करना है जो इवन हो। तो ऐसा करने के लिए हमें एक चीज़ इस प्रोग्राम में ऐड करनी पड़ेगी और वो है एक कंडीशन को हमें रखना पड़ेगा, क्योंकि हम अभी सभी का नंबर सम कर रहे हैं लेकिन हमें सारे नंबर्स का सम नहीं करना है, हमें सिर्फ इवन का सम करना है। सो उसके लिए यहाँ पर एक कंडीशन डालेंगे, if i modulus two equal equal zero, तो i modulus two equal equal zero colon sign enter press करेंगे। तो ये जो ये जो यहाँ पे आ, सम वाली जो लाइन है इसको हमें उठा के इफ़ के अंदर डालना पड़ेगा, क्योंकि ये सम तभी होना चाहिए जब इफ़ की कंडीशन ट्रू हो, यानी कि नंबर सारे इवन हो तभी उसका एडिशन होना चाहिए। तो इसलिए हमने क्या किया, इसको इसके अंदर रख दिया। तो अभी क्या करेगा, ये जो लूप है वो वन से लेके फिफ्टी तक पूरा चलेगा और वन से लेके फिफ्टी तक जब जब वैल्यू इवन आएगी आई में तो उस टाइम पर ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी और उस टाइम पर वो वाला I S में जुड़ जाएगा और ये प्रिंट एस क्या करेगा, उस सम को जो उसने कलेक्ट किया है उसको डिस्प्ले कर देगा। हमने इसको लूप के बाहर रखा है। चलिए इसको हम लोग रन करते हैं। हम एफ फाइव प्रेस करेंगे और जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पे हमें एक आंसर मिला है 650, जो कि एक से लेके 50 तक के सारे इवन नंबर्स का सम है। तो इस तरीके से हमने इसका आउटपुट देखा। ये क्वेश्चंस आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको थोड़ा-थोड़ा कम आया है तो प्लीज़ आप मेरी For Loop की जो प्रैक्टिस सीरीज़ है सारी वो देखे जाके, चैनल पे वीडियोस प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, उसमें आप देखें जाके तो आपको समझ में आएगा कि कैसे हम सीक्वेंस बाय सीक्वेंस सारे प्रोग्राम्स को बनाते जा रहे हैं। और ये सब प्रोग्राम्स आपको बहुत ज़्यादा ईजी लगेंगे अगर आप सारी सीरीज़ को देखेंगे, क्योंकि इस कुछ बेसिक्स हैं जो मैंने पहली सीरीज़ में बताए हैं, जिससे आपको ये चीज़ें समझने में बहुत ही आसानी होगी। आपको यहाँ पर बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, आपको अपना दिमाग खर्च नहीं करना पड़ेगा, आपको बहुत ही आसानी से ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ओके, ठीक है, तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है program to print the sum of odd numbers from first fifty natural numbers using a For Loop. इस क्वेश्चन बोल रहा है ऊपर वाले में इवन का सम करना था, इसमें बस कोई फ़र्क नहीं, थोड़ा सा अंतर है, सारे ऑड नंबर्स का सम करना है, एक से लेके पचास तक के सभी ऑड नंबर्स का सम For Loop का यूज़ करके। तो इसमें भी हमको एक बात समझ में आती है कि हमें एक लूप चलाना पड़ेगा एक से लेके पचास तक, जिसके अंदर सारे ऑड नंबर्स का सम करना है। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोग्राम बिल्कुल सेम सेम रहेगा, बस थोड़ा सा अंतर है। यहाँ पे एक कंडीशन को चेंज करना पड़ेगा। ये जो कंडीशन लगाई है वो इवन की है कि जब आई टू से डिविजिबल हो पूरा पूरा तो वो इवन होगा। अगर इसी को हम ऑड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लिख देंगे I modulus two not equal zero. ऐसा करने से ये कंडीशन ऑड की बन जाएगी और अब ये सिर्फ जो जो आई ऑड होंगे उनको ही एस में कलेक्ट करेगा, उनको ही एस में जोड़ेगा और लूप ख़त्म होने के बाद ये उस एस को डिस्प्ले कर देगा। तो इस तरीके से हमने देखा कि ये जो प्रोग्राम है वो एक से लेके पचास तक के सारे ऑड नंबर का सम कर सकता है। इसको भी हम लोग एक बार रन कर लेते हैं। तो हम लोग उसके लिए एफ आई प्रेस करेंगे और यहाँ पे एंटर करेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पर एक आंसर आ रहा है जिसमें लिखा है सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो ये जो आंसर आया है वो एक से लेके पचास तक के सारे ऑड नंबर का सम है। तो इस तरीके से हमने अपने दूसरे क्वेश्चन को कंप्लीट किया। अब हम लोग चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी चीज़ में कोई डाउट होता है तो आप प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइएगा, तो हम उस क्वेश्चंस को या तो आपको उस दोबारा से समझाने की कोशिश करेंगे या फिर आपको कमेंट्स में उसका सॉल्यूशन दे देंगे। ओके, तो इस तरीके से हमने दूसरा क्वेश्चन ख़त्म किया। चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। Program to print all the even numbers between two given integers by using For Loop. इस क्वेश्चन में बोला है कि आपको एक सारे प्रिंट करने हैं इवन नंबर्स जो टू गिवन इंटीजर्स के बीच में होंगे, यानी कि For Loop का यूज़ करके आपको इवन नंबर्स डिस्प्ले करने हैं। कहाँ से लेके कहाँ तक, तो ये बोला है यूजर से इनपुट लेना पड़ेगा कि कौन से वो दो नंबर हैं जहाँ से जहाँ के बीच के आपको सारे इवन नंबर डिस्प्ले करने हैं। तो यहाँ पर हमें समझ में आ रहा है कि हमें दो नंबर यूज़र से मांगने पड़ेंगे, स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यू यूज़र से मांगनी पड़ेगी, उसके बेसिस पर लूप चला के उसके बिटवीन के सारे इवन नंबर्स हमें डिस्प्ले करने पड़ेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। हमें यहाँ पे सबसे पहले इनपुट लेना पड़ेगा, तो हम स्टार्ट और एंड का इनपुट लेते हैं। तो हमने इनपुट लिया स्टार्ट इज़ इक्वल टू इंट ब्रैकेट में इनपुट फंक्शन का यूज़ करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे एंटर अ नंबर या एंटर स्टार्ट वैल्यू। तो यहाँ पे लिख दिया एंटर स्टार्ट वैल्यू। इस तरीके से हमने मैसेज यहाँ पे दे दिया। उसके बाद हमें एक इनपुट और लेना है, तो हम एक एंड नाम का वेरिएबल लेंगे और इसमें लिखेंगे इंट ब्रैकेट में इनपुट और यहाँ पे फिर से लिखेंगे एंटर एंड वैल्यू। जो भी आप एंड वैल्यू रखना चाहते हो वो हम यहाँ पर मैसेजिंग कर देंगे कुछ इस तरीके से। तो उसके बाद अभी हमने स्टार्ट और एंड का इनपुट ले लिया है। अब उसने बोला था कि गिवन इंटीजर्स के बीच के सारे इवन नंबर्स को डिस्प्ले करना है, तो हम इसको हटा देंगे क्योंकि हमें कोई सम कलेक्ट नहीं करना, हमें एक लूप चलाना पड़ेगा। तो अब की बार जो हमारा लूप है वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा, तो हमें पता नहीं है कि वो यूज़र क्या डालने वाला है। तो हम क्या करेंगे, हम इस लूप को स्टार्ट नाम के वेरिएबल से चलाएंगे और ख़त्म करेंगे एंड पे। अब आपको चूँकि पता है कि एक कम चलता है, सो हम एंड प्लस वन लिख देंगे ताकि वो एक आगे तक चले। अब उसने बोला है कि आपको डिस्प्ले करना है वो सारे नंबर्स जो इवन हो, वन से लेके स्टार्ट से लेके एंड तक के बीच के। तो उसके लिए हम यहाँ पे कंडीशन लगा देंगे I modulus two equal equal zero, और उसने बोला है कि आपको प्रिंट कराना है। तो जो इवन नंबर हैं उनको प्रिंट कराने के लिए हमें यहाँ पर एक प्रिंट लगाना पड़ेगा। तो हम इसी प्रिंट का इस्तेमाल करते हैं और इसमें प्रिंट करेंगे आई को। आई को हमने क्यों किया, क्योंकि उसने बोला है, चलिए क्वेश्चन एक बार पढ़ते हैं, print the print all the even numbers between two given integers using for loop. तो हमने स्टार्ट एंड का इनपुट लिया, लूप को स्टार्ट से लेके एंड तक चला दिया, उसके बीच में जितने भी इवन नंबर्स आते हैं उनको डिस्प्ले करना था। सो हमने कंडीशन लगाई I modulus two equal equal zero, इसका मतलब है कि जो जो आई टू से कम्प्लीटली डिविजिबल हों तब ये कंडीशन ट्रू होगी। तो जब ये कंडीशन ट्रू होगी तो हमने क्या कर दिया, आई की वैल्यू को डिस्प्ले कर दिया, लिख दिया प्रिंट आई। तो कुछ इस तरीके से हमने देखा कि हमारा जो तीसरा वाला प्रोग्राम है वो कंप्लीट हुआ। हम एक बार इसको रन करेंगे, देखेंगे कि कैसा आउटपुट आता है। तो हमने यहाँ पर एंटर प्रेस किया, ये हमसे देखो मांग रहा है एंटर स्टार्ट वैल्यू, तो हमने अपनी स्टार्टिंग वैल्यू दे दी सपोज़ 50 और हमने एंटर किया। एंडिंग वैल्यू मांग रहा है, हमने यहाँ पे डाल दिया सपोज़ 100। तो हमारा लूप 50 से 100 तक चलने वाला है और उसके बीच के जितने भी इवन नंबर हैं वो डिस्प्ले होने वाले हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे 50 से स्टार्ट हो गया और 50 से लेके 100 तक के जितने भी ऑड इवन नंबर्स थे उस सबको इसने डिस्प्ले कर दिया। तो इस तरीके से आप आउटपुट देख पा रहे होगे कि आउटपुट आ पा रहा है। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, आपको समझ में आ रहा होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर बिल्कुल इसी के जैसा है, थोड़ा सा चेंजेस है। ऊपर वाले क्वेश्चन में यानी कि थर्ड क्वेश्चन में सारे इवन नंबर डिस्प्ले करने थे, इसमें सारे ऑड नंबर डिस्प्ले करने हैं बिटवीन टू गिवन इंटीजर्स। तो इसमें भी हमें समझ में आ रहा है कि हमें स्टार्ट और एंड का इनपुट लेना पड़ेगा, इनपुट लेने के बाद हमें लूप चलाना पड़ेगा स्टार्ट से लेके एंड प्लस वन। तो ये बिल्कुल सिमिलर है, इसमें प्रिंट आई करना पड़ेगा, ये भी सही है। बस इसमें ये बोला है कि आपको वही आई डिस्प्ले करने हैं जो आई ऑड हों। तो हमें अपनी कंडीशन में थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा, I modulus two not equal zero condition लगाएंगे और प्रिंट आई कर देंगे। तो हम देखेंगे कि इस प्रोग्राम से स्टार्ट से लेके एंड तक के सारे ऑड डिस्प्ले हो रहे होंगे। तो हमने एफ आई प्रेस किया और एंटर किया, तो यहाँ पे नीचे देखिएगा ज़रा ध्यान से, यहाँ पे आ रहा है एंटर स्टार्ट वैल्यू। तो इसकी बार अब की बार हम डालते हैं 25 से लेकर हम डालते हैं 75, एंडिंग वैल्यू 75। तो हम देखेंगे 25 से लेकर 75 तक, 25 से ट्वेंटी सेवेंटी फाइव तक के सारे ऑड नंबर्स जो भी हैं वो डिस्प्ले हो चुके हैं। देख सकते हो ये सारी ऑड वैल्यूज़ हैं जो 75 तक पूरा आई हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारे प्रोग्राम का आउटपुट हमें मिल चुका है। क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया है, आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला है कि write a program which print numbers from one to ten along with their squares and cubes by using for loop. बोल रहे हैं कि आपको एक से लेकर दस तक के सारे नंबर्स, उनके स्क्वायर्स और उनके क्यूब वैल्यू को डिस्प्ले करना है यूजिंग For Loop. चलिए इसको करते हैं। तो एक से लेकर दस तक के सारे करने हैं, तो यहाँ से हमें समझ में आता है कि हमें एक लूप चलाना पड़ेगा जो कि एक से लेकर दस तक चल रहा हो। तो for I in range bracket में लिखेंगे वन कॉमा इलेवन, क्योंकि आपको पता है एक ज़्यादा चलाना पड़ता है। सो हमने वन से इलेवन लूप चला दिया। अब उसने बोला है कि एक से लेकर दस तक के सारे नंबर, सारे स्क्वायर और सारे क्यूब वैल्यू डिस्प्ले करनी है। तो उसके लिए हम डायरेक्ट प्रिंट लगाएंगे और इसके ब्रैकेट में अगर हम आई लिखते हैं तो इससे हर लाइन में नंबर्स प्रिंट होंगे one two three four five. Okay, एक काम हमारा हो गया। दूसरा है अभी थोड़ा स्पेस देके हमें डिस्प्ले करने हैं उनके स्क्वायर वैल्यू, तो हमने यहाँ पे थोड़ा स्पेस दिया, फिर कॉमा लगाया। अभी स्क्वायर कैसे आएगा, तो अगर आई लिखने से नंबर आ सकते हैं तो ब्रैकेट में अगर हम आई इंटू आई लिख दें तो क्या होगा, सारे स्क्वायर वैल्यू डिस्प्ले करेगा। कॉमा, फिर से हमें थोड़ा स्पेस देना होगा तो हम यहाँ पे स्पेस दे देंगे। उसके बाद फिर हमें क्या करना है, इसके बाजू में हमको क्यूब प्रिंट करने हैं, तो उसके लिए हमें I into I into I ऐसे हम तीन बार लिख देंगे तो इससे क्यूब आ जाएंगे और उसके बाद ब्रैकेट क्लोज कर देंगे कुछ इस तरीके से। आपको शायद पता होगा, अगर आप नहीं पता तो आप जान लो, अगर आपको एक प्रॉपर स्पेस देना है हर बार तो आप डबल कोट्स में स्लैश टी लिखोगे। आपको ध्यान रखना है ये बैक स्लैश है, स्लैश टी लिखने से वो एक प्रॉपर बीच में पाँच से छः करेक्टर का स्पेस मेंटेन करता है। इसको वन टैब स्पेस बोलते हैं या हॉरिजॉन्टल टैब बोलते हैं। तो हम ऐसे ही यहाँ पर भी कर देते हैं स्लैश टी, ताकि वो एक प्रॉपर स्पेस को मेंटेन कर सके। तो कुछ इस तरीके से अभी हम इसका आउटपुट करेंगे। हमने एफ फाइव प्रेस किया और जैसे ही हम एंटर करेंगे तो हम देखेंगे एक से लेकर दस तक के सारे नंबर, उनके स्क्वायर्स और उनके क्यूब वैल्यू आ चुके हैं। हम चाहते हैं कि यहाँ पर एक हेडिंग भी मिल जाए, यहाँ लिखा हो नंबर, यहाँ लिखा हो स्क्वायर और यहाँ लिखा हो क्यूब। तो ऐसा कैसे होगा, ये हेडिंग हमें सिर्फ एक बार चाहिए तो इसको हम For Loop से पहले रखेंगे। अगर हमने इसको For Loop के अंदर रखा तो हर बार लूप चलते ये हेडिंग प्रिंट होगी जो कि थोड़ा सा ऑड लगेगी। तो हमें सिर्फ मैसेज यानी कि वो हेडिंग सिर्फ एक बार चाहिए तो हम उसे For Loop से पहले रखेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट और उसके ब्रैकेट में पहले लिखेंगे नंबर, तो नंबर मैसेज की तरह है तो उसे डबल कोट्स में रखेंगे। उसके बाद हमें थोड़ा सा स्पेस देना है तो हम यहाँ थोड़ा स्पेस देंगे और उसके बाद हमें लिखना है स्क्वायर।
S Q U A R E square. उसके बाद फिर से थोड़ा स्पेस देना है और हमें लिखना है क्यूब, तो हम लिख देंगे क्यूब। यहाँ पर हमने सारी चीज़ें एक ही डबल कोट्स के अंदर लिख दी क्योंकि ये तीनों ही मैसेज थे। अगर ये तीनों डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चीज़ें होती तो हम कॉमा लगा के लिख दे, लेकिन हमने देखा कि ये तीनों ही मैसेज हैं जो कि डबल कोट्स में रहने वाले हैं, तो क्यों ना हम एक ही साथ सब कुछ डबल कोट्स के अंदर दे दें। तो कुछ इस तरीके से हमने एक ही बार प्रिंट में दे दिया। अब हम लोग फिर से एक बार प्रेस करेंगे और प्रोग्राम को रन करेंगे तो हम यहाँ पे देखेंगे नंबर, स्क्वायर और क्यूब प्रॉपर तरीके से एक हेडिंग के साथ यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। कुछ इस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया है, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है आपको, सॉरी क्वेश्चन नंबर फाइव पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो आपको समझ में आ चुका होगा कि कैसे हम लोग ये पांचों क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया बहुत ही आसान तरीके से। ये क्वेश्चन बहुत ईजी हैं, अगर आपको थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है और ये आपको समझ में आ जाएंगे। ठीक है, पर आप इससे पहले वो मेरी सारी जो तीन सीरीज़ प्रिंट अपलोड हो चुकी हैं, कृपया आप उनको पहले देख लीजिए ताकि आपको ये सारी जो क्वेश्चंस हैं ये बहुत ही बहुत आसान तरीके से हो सकता है इन क्वेश्चंस को आप बिना ही मेरे देखे हुए सॉल्व कर सको, क्योंकि फिर ये आपको ईजी लगेंगे अगर आप सारी सीरीज़ सीक्वेंसेस से देख रहे होगे तो। ओके, तो चलते हैं फिर कुछ अगले प्रोग्राम्स के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।